विलास के केस में एक विशियस साइकिल क्रिएट हुई है, एक बड़ी नेगेटिव साइकिल क्रिएट हुई है, जहां पे माँ बाप भी गरीब थे जो बहुत कम पैसा कमा रहे थे, जो अनपढ़ थे, फिर उनके बच्चे भी गरीब क्योंकि वो वो भी नहीं पढ़ रहे हैं ना अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं। तो जैसे माँ बाप को बीमारियां लग रही हैं, बच्चों को भी बीमारियां लग रही हैं, बच्चे पढ़ाई लिखाई भी नहीं कर रहे और उतना ही पैसा कमा पा रहे हैं जितने उनके माँ बाप कमा रहे थे। तुम्हारे दिमाग में क्या इमेज आ रही है? इन तीनों ही सिनेरियोज में मुझे पता है कि मैक्सिमम बच्चों के दिमाग में एक मेल इमेज आई होगी, लेकिन वहीं पे अगर मैं नर्स बोलूं, टीचर बोलूं, हाँ, तो इन सब सिनेरियोज में तुम्हारे दिमाग में एक फीमेल इमेज आएगी। बहुत सारी कोशिशें सरकार करती है एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, lot of things are done, but problem वही है कि हम लोगों के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहां से बच्चे पढ़ तो लेते हैं, बट इतना ज्यादा ड्रॉबैक्स है ना वहां पर कि आपने बस एक डिग्री तो ले ली बट उस क्वालिटी की एजुकेशन आपको प्रोवाइड नहीं की जाती। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस क्लास में। बच्चों, this is your SST educator Ujjwala Punj, और आज की क्लास में हम जिस चैप्टर को एक शॉट में कंप्लीट करने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है people as a resource, यानी कि लोग जो कि एक संसाधन है। अभी तक आप लोगों ने रिसोर्सेज की बात सिर्फ और सिर्फ ज्योग्राफी के अंदर करी होगी, जहां पर आप समझते हो कि यार रिसोर्स हर वो एक चीज होती है जो ह्यूमन बींग्स की नीड्स को सेटिस्फाई करती है, फुलफिल करती है। बट यार यहाँ पर हमने लोगों को ही एक रिसोर्स का दर्जा दे दिया, यानी कि आप सब लोग, हम सब लोग, सब रिसोर्स हैं। क्या सब रिसोर्स हैं या फिर क्या रिसोर्स बनाना पड़ता है किसी एक व्यक्ति को, या सारे व्यक्ति पैदा होते ही रिसोर्स हैं? तो अभी ये सारी जो कंफ्यूजन है ना, इसको दूर करेंगे बच्चों हम लोग, और फटाफट से इस चैप्टर को हम चालू करने वाले हैं। तो लेट्स बिगिन। फटाफट से यहां पर हम लोग देखने वाले हैं क्या बात हो रही है। अरे हाँ, देखो, इस चैप्टर के अंदर ये कोशिश करी गई है to explain the population as an asset for the economy rather than a liability. बच्चों, एसेट और लायबिलिटी क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा। देखो, मैं कल को एक प्रॉपर्टी खरीदती हूँ और मैं सपोज 10 लाख की प्रॉपर्टी खरीदती हूँ, मुझे पता है कि यार कल को ना ये प्रॉपर्टी और महंगी होगी, महंगी होगी, महंगी होगी, ये 15 लाख की होगी, एक टाइम पे 20 लाख की होगी, एक टाइम पे 30 लाख की होगी, so it will be beneficial for me, ठीक है। तो मैंने उस पर पैसा इसलिए लगाया है, उस चीज को खरीदने में पैसा इसलिए लगाया है क्योंकि मुझे पता है कि यार कल को ये मुझे रिटर्न देगी, ठीक है। So it is an asset for me, जो मेरा फायदा करवा रही है, जो मुझे फायदा दे रही है, ठीक है, चाहे फ्यूचर में ही फायदा दे, इसलिए मैंने उस पर पैसा लगाया है। बट लायबिलिटी कौन सी चीज हुई? लायबिलिटी होती है आपके सर पे बोझ, यानी कि आपने किसी चीज पे पैसा लगा दिया बट उससे कोई रिटर्न नहीं आया, बल्कि आपको नुकसान और हो गया, ठीक है। अब यार पॉपुलेशन जो है ना, जो जनसंख्या है, वो या तो एक एसेट हो सकती है या फिर एक लायबिलिटी हो सकती है। कल को आप अपने माँ बाप के लिए एक एसेट हो सकते हो या फिर एक लायबिलिटी हो सकते हो। अभी यार you guys are not a proper resource, आप you are in the making, ठीक है। अभी आपको बनाया जा रहा है एक रिसोर्स, आपको पढ़ाई लिखाई कराई जा रही है, आप एक एसेट फॉर्मेशन में हो। कल को ऑब्वियस सी बात है यार, पढ़ लिख कर। अब सपोज चलो देखो, मैं दो दो बच्चों का एग्जाम्पल लेती हूँ कि मेरी क्लास में ना दो बच्चे हैं, एक है चिंटू एक है मिंटू। अब चिंटू जो है ना, चिंटू के माँ बाप ने उसके जो है पढ़ाई पे बहुत पैसा लगाया। चिंटू ने क्या करा, चिंटू आगे चल के बहुत अच्छी नौकरी भी करने लगता है, बहुत अच्छी नौकरी करता है, बहुत अच्छा पैसा कमाता है, उसके पेरेंट्स भी खुश है, चिंटू भी खुश है, फैमिली बहुत ज्यादा मजे से जी रही है। बट जो मिंटू था ना, उसके माँ बाप ने उस पर पैसा लगाया, लेकिन मिंटू ने कल को जाकर बोला कि यार मेरा मन नहीं करता कोई जॉब वॉब करने का, मैं आराम से घर पे बैठूंगा, ठीक है, मैं मम्मी पापा के पैसे पे ऐश करने वाला हूँ। तो मिंटू एक तरीके से उसने क्या करा, वो अपने माँ बाप के लिए एक लायबिलिटी बन गया, सर पे बोझ बन गया, है ना, क्योंकि माँ बाप ने पैसा तो इससे लगाया था कि कल को मिंटू भी काम करेगा, मिंटू भी कमाएगा, रिटर्न आएगा, बट अभी रिटर्न नहीं आ रहा है, लायबिलिटी बन चुका है वो, ठीक है। तो चिंटू एक एसेट बना, मिंटू वहीं पर एक लायबिलिटी बना। तो इसी तरीके से बच्चों पॉपुलेशन जो है या तो वो एक एसेट हो सकती है या फिर वो एक लायबिलिटी हो सकती है, और उसी चीज को समझाने की कोशिश ये चैप्टर करता है आप लोगों को। हम बोलते हैं ना कि इंडिया की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, इतनी ज्यादा है, बहुत ज्यादा जनसंख्या है, और कभी-कभी भी फील कि this population is a burden on us, हमारे ऊपर बोझ है। बट यार अगर वही पॉपुलेशन कल को सारी की सारी जो पॉपुलेशन है वो एक एसेट में तब्दील हो जाए तो कोई दूसरी कंट्री वर्ल्ड में बचेगी ही नहीं जो हमें हमारे साथ कंपीट करने की सोच भी सके। क्योंकि आपने इतनी सारी पॉपुलेशन को अगर एसेट बना दिया, एसेट में कन्वर्ट कर दिया, एक Resource बना दिया, तो कल को किसी की हिम्मत नहीं होगी कि हमारे साथ वो जो है कंपटीशन का सोच भी लें, ठीक है। तो इसलिए it is very important for you to become an asset, for everyone to become an asset. अब देखो, people as a resource is a way of referring to a country's working people in terms of their existing productive skills and abilities. तो people as a resource जो चैप्टर है वो आपको एक तरीके से ये समझाना चाहता है कि देश के अंदर काम कौन-कौन से लोग कर रहे हैं, कितनी प्रोडक्टिव skills उनके अंदर है, कितनी एबिलिटी उनके पास है, क्या वो एक एसेट है हमारे लिए या नहीं है, वो वाली चीज समझाना चाहता है। साथ ही में the ability to contribute to the creation of the gross national product which is the GNP. बच्चों हमारी नेशनल इनकम की तरफ कौन से लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, कौन से लोग कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं, तो उस हिसाब से भी ये चैप्टर आपको एक्सप्लेन करना चाहता है कि who all our, who all are our assets, okay, कौन कौन एसेट है हमारा। साथ ही में when the existing human resource is further developed by becoming more educated and healthy, we call it human capital formation. और जब हम एग्जिस्टिंग human resource को ही और ज्यादा डेवलप कराते हैं, अब कभी यार ऐसा तो होता नहीं है ना कि आप बोलोगे यार मेरी स्कूलिंग खत्म हो गई है, अब मैं जो है एक human resource बन चुका हूं, काम खत्म।
स्कूलिंग के बाद ग्रेजुएशन होगा, आपकी skills और डेवलप होंगी। ग्रेजुएशन के बाद अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे, आपकी skills और डेवलप होंगी। उसके बाद सपोज आप कोई कोर्स करते हो, ठीक है, कोई सर्टिफिकेट कोर्स करते हो जिससे कि आप एक नई स्किल डेवलप कर रहे हो, सपोज कोई लैंग्वेज सीख रहे हो जैसे पाइथन हो गया या ये सारी जो कंप्यूटर लैंग्वेजेस हैं ये सब सीख रहे हो, तो फिर आपकी skills और डेवलप होंगी। आप कहीं पे काम करोगे, आपको वर्क एक्स मिलेगा, आपकी skills और डेवलप होंगी। तो यार एक इंसान जो है ना वो कभी भी ऐसे स्टैग्नेंट उसको नहीं होना चाहिए। जितना ज्यादा वो skills और नॉलेज एडिशन करता जाएगा करता जाएगा, उतना ही ज्यादा वो अपनी लाइफ में आगे भी बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा जब हम ह्यूमन रिसोर्स को भी और फर्दर डेवलप करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो एक तरीके से उस प्रोसीजर को हम ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन बोलते हैं। ओके, नाउ देखिए यहां पर अब एक कहानी, जैसे चिंटू मिंटू की कहानी तो मैंने आपको ऐसी मजाक में सुना दी थी, अब एक कहानी जरा हम यहाँ पर समझेंगे सकल और विलास की। और इस कहानी को समझने के बाद हमको समझ में आएगा कि यार लाइफ में हमें क्या करना है, क्या हमें सकल की राह पे चलना है या क्या हमें विलास की राह पे चलना है। दोनों ही बच्चों की जो स्थितियां हैं वो काफी सिमिलर होती हैं, लेकिन एक बच्चा ऐसा होता है जो काफी डिटर्मिन्ड होता है अपनी लाइफ में, उसको कुछ आगे बढ़ना होता है, कुछ करना होता है, बट एक बच्चा वहीं पे कुछ करना नहीं होता, उसको आगे बढ़ भी नहीं पाता वो। तो देखो क्या होता है, सबसे पहले सकल की बात करेंगे। तो देखिए दो फ्रेंड्स थे जो एक ही गांव में रहते थे, सकल और Vilas. They were living in the same village which was known as Seemapur. तो सीमापुर गांव में दोनों फ्रेंड्स जो दोस्त हैं ये रहा करते थे। सकल एक 12 साल का लड़का था, उनकी माँ थी शीला जो कि घर का काम किया करती थी, और उनके फादर थे बूटा चौधरी जो कि एक एग्रीकल्चरल फील्ड यानी कि खेती का काम करते थे। सकल जो है अपनी माँ की भी मदद करते थे घर का काम करने में, जैसे आप लोग भी कभी-कभी अपनी मम्मी की हेल्प कर देते हो ना, तो सकल भी हेल्प किया करते थे। वो अपने छोटे भाई जीतू का भी ख्याल रखते थे और अपनी सिस्टर सीतू का भी ख्याल रखते थे। उनके अंकल श्याम थे जिन्होंने पढ़ाई कर रखी थी सॉर्ट ऑफ ट्वेल्थ वगैरह, लेकिन वो घर पे बैठे रहते थे, कुछ काम धंधा नहीं करते थे। बूटा और शीला जो हैं यानी कि सकल के जो पेरेंट्स हैं वो चाहते थे कि सकल को अच्छी खासी पढ़ाई वो करवाएं, ठीक है। तो सकल को वो स्कूल ज्वाइन कराते हैं, उसके बाद सकल अपनी सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीट करता है। फिर उनके जो फादर होते हैं सकल के, वो और भी फोर्स करते हैं कि यार तुम और हायर एजुकेशन करो, ठीक है। तो सकल के लिए वो लोन लेते हैं, सकल की पढ़ाई के लिए लोन लेते हैं। फिर सकल एक वोकेशनल कोर्स जो होता है कंप्यूटर्स में, वो जो वोकेशनल कोर्सेज क्या होते हैं जो आपको skills सिखाते हैं, प्रैक्टिकल चीजें सिखाते हैं। तो एक कंप्यूटर का वोकेशनल कोर्स होता है, फिर सकल उसको कंप्लीट करते हैं। और सकल एक बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, काफी एंथुजियाज्म के साथ पढ़ते हैं। कुछ समय में उनको एक प्राइवेट नौकरी मिल जाती है और प्राइवेट नौकरी के बाद वो एक नया सॉफ्टवेयर भी डिजाइन करते हैं। तो इस सॉफ्टवेयर से जो है कंपनी की सेल्स बढ़ती हैं और सकल को इसी वजह से प्रमोशन मिल जाता है। और यहाँ पर देखो बूटा और शीला जो सकल के पेरेंट्स हैं वो काफी ज्यादा खुश हैं और सकल खुद भी खुश हैं। और एक तरीके से यार देखो अगर उनका ऐसा नहीं था कि वो बहुत कोई खानदानी रईस थे, गरीब लोग थे। गरीब लोगों ने भी समझा कि यार education is the only thing that can take a person forward, और उन्होंने अपने बच्चे की पढ़ाई लिखाई पे काफी पैसा लगाया। पैसा नहीं भी था तो लोन लिया, लेकिन उसको और पढ़ाया और पढ़ाया। और क्योंकि सकल खुद भी यार उनमें वो जज्बा था कि उनको आगे चल के कुछ करना है, तो उन्होंने भी पढ़ाई लिखाई करी, वो भी आगे बढ़े। तो एक तरीके से बच्चों, जैसे जो सकल की फैमिली जो गरीबी झेल रही थी, उस गरीबी से बाहर निकाला सकल ने उनको। आपने कभी-कभी सड़कों पर भिखारी लोग देखे होंगे, है ना। वहीं पर अगर मैं अगर बताऊं कि अगर कोई कोशिश करके इंसान अपनी गरीबी की स्थिति से बाहर आने की कोशिश करे, अपने बच्चों को पढ़ाई लिखाई एक अच्छी नौकरी में भेजे, तो शायद people would move on from that cycle of poverty and they'll start earning more, they'll start to live a better life, उनका जो लाइफस्टाइल है वो इंप्रूव होगा, right. So people should do that, जैसे कि सकल की कहानी में हुआ है। वहीं पे अगर मैं विलास की बात करूं, विलास भी सेम ही गांव में रह रहे थे, वो ग्यारह साल के लड़के थे। विलास के फादर महेश एक फिशरमैन थे। उनके फादर की मृत्यु हो जाती है जब विलास सिर्फ दो साल के थे। फिर उनकी जो माँ थी गीता, वो मछली बेचकर पैसा कमाया करती थी एंड फैमिली का ख्याल रखती थी। वही मछली बेचकर जो है गुजारा ये लोग किया करते थे, ठीक है। अब बच्चों हम देखते हैं कि वो बीस से तीस रुपए कमा पाती थी मछली बेचकर प्रतिदिन। विलास जो है अर्थराइटिस उनको हो जाता है, तो उनकी हेल्थ कंडीशन भी थोड़ी खराब हो जाती है। उनकी माँ अफोर्ड नहीं कर सकती थी कि वो विलास को डॉक्टर तक लेकर जा सके, इलाज करा सके विलास का, ठीक है। और विलास स्कूल भी नहीं जा पाते थे, तो हेल्थ खराब है, अगर हेल्थ खराब होगी तो पढ़ाई भी कैसे कर पाओगे, ठीक है, कुछ भी नहीं कर पाओगे, तो वो वाली चीज थी। डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हो, इलाज भी नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि वो पढ़ाई में इंटरेस्टेड भी नहीं थे, स्कूल भी नहीं जा रहे थे, अपनी मम्मी की हेल्प करते थे वो खाना बनाने में, अपने ब्रदर मोहन का ख्याल रखते थे। लेकिन कुछ टाइम के बाद उनकी जो माँ है उनकी भी तबीयत खराब हो जाती है और कोई ख्याल रखने के लिए नहीं होता है, फैमिली में कोई नहीं होता है जो कि कमाएगा। पहले तो माँ ही कमा रही थी, अब कोई कमाने वाला भी नहीं होता है। तो इसी वजह से विलास भी एक तरीके से अब क्योंकि ना तो उन्होंने पढ़ाई करी, ना तो अपनी सेहत का ख्याल रखा, ना तो वो डॉक्टर को अफोर्ड कर पाए, so he is also in that condition कि अब उन्हें कुछ ना कुछ तो करना ही है। तो विलास खुद भी मछली बेचने लगते हैं अपनी माँ की तरह ही, और वही उतनी सी इनकम ही कमा पाते हैं जैसे उनकी माँ कमा पा रही थी। ऑब्वियस सी बात है, इनकम तो तब बढ़ेगी ना जब आपने पढ़ाई करी हो, जब आपने और हायर एजुकेशन परस्यू करी हो, या फिर कुछ जिंदगी में करा हो। अगर कुछ करा ही नहीं है, आप अपने घर पे बैठे रहे, ना आप, आपने अपनी सेहत का ख्याल रखा, ना आपने अपनी पढ़ाई लिखाई करी, so you will always be in that state forever and you will never be able to get out of that cycle of poverty, right? So that is what was happening with Vilas. Alright, चलिए, तो ये तो बच्चों आई होप आप लोगों को दोनों कहानियां समझ में आई। अब जरा ना यहाँ पर एक चीज समझते हैं हम लोग। एक चीज ये है कि हम लोग वर्चुअस और विशियस साइकिल की बात करते हैं।
मैम ये कौन सी साइकिल है, हमने तो नहीं चलाई ये साइकिल। <laughs> बच्चों देखिए, सकल की कहानी के अंदर आप लोगों को समझ में आया कि एक गरीब माँ बाप ने जब अपने बेटे की पढ़ाई लिखाई पे फोकस करा और वो बेटा भी जो है उसने भी उस चीज को वो आगे लेकर गया, उसकी भी इच्छा थी कि उसको पढ़ना था, लाइफ में कुछ अच्छा अचीव करना था, तो वो आगे भी बढ़ता है और अपने माँ बाप और अपने पूरे खानदान को पॉवर्टी की साइकिल से बाहर निकालता है। तो गरीबी से बाहर निकाला। कल को फिर सकल जो है अपने लिए एक एजुकेटेड पार्टनर ढूंढेगा, फिर उनका बच्चा होगा, फिर उस बच्चे को भी वो पढ़ाएँगे लिखाएँगे और इस तरीके से they have gotten out of the cycle of poverty. Poverty, गरीबी की साइकिल से वो बाहर निकल गए। तो उन्होंने एक वर्चुअस साइकिल क्रिएट करी। वहीं पे अगर मैं विलास के केस की बात करूँ, विलास के केस में एक विशियस साइकिल क्रिएट हुई है, एक बड़ी नेगेटिव साइकिल क्रिएट हुई है, जहाँ पे माँ बाप भी गरीब थे जो बहुत कम पैसा कमा रहे थे, जो अनपढ़ थे, फिर उनके बच्चे भी गरीब क्योंकि वो, वो भी नहीं पढ़ रहे हैं, ना अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं। तो जैसे माँ बाप को बीमारियाँ लग रही हैं, बच्चों को भी बीमारियाँ लग रही हैं, बच्चे पढ़ाई लिखाई भी नहीं कर रहे और उतना ही पैसा कमा पा रहे हैं जितने उनके माँ बाप कमा रहे थे, और पैसा वो सफिशिएंट ही नहीं है to like take care of themselves, वो पैसा सफिशिएंट ही नहीं है, तो बहुत ही मीगर इनकम है। एंड अगर वो इसी तरीके से चलते रहे तो कल तक वो विशियस साइकिल रहेगी, गरीब माँ बाप, उनके बच्चे गरीब, फिर उनके आने वाली पीढ़ी गरीब, तो ऐसे वो पॉवर्टी की साइकिल में ही रहेंगे। So they will create a vicious cycle. So इसी वजह से हमेशा जो है एक वर्चुअस साइकिल क्रिएट होनी चाहिए। वर्चुअस साइकिल अगर आप क्रिएट करोगे, यानी कि अगर लोग बच्चे की पढ़ाई लिखाई पर उसकी सेहत का ख्याल रखेंगे और कल को वो बच्चे आगे चलकर एक एसेट बनेंगे, एक ह्यूमन रिसोर्स में अपने आप को डेवलप करेंगे, तो यार डेफिनेटली हम बोल सकते हैं कि देश का भी उद्धार होगा, उस परिवार का भी उद्धार होगा, उस इंसान का भी उद्धार होगा और एक वर्चुअस साइकिल क्रिएट होगी instead of a vicious cycle. तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको किस बच्चे की तरह बनना है, सकल की तरह या विलास की तरह। चलिए अब बच्चों यहाँ पर बात करते हैं economic activities by men and women. Economic activity क्या होती है? इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है बच्चों जिस एक्टिविटी को परफॉर्म करके कोई भी ऐसा काम जो कि आप कर रहे हैं जिससे कि आप पैसा कमा रहे हैं, ठीक है। अब बहुत सारी एक्टिविटीज हैं जिनको हमने तीन सेक्टर्स में क्लासिफाई करा हुआ है, एक है प्राइमरी सेक्टर, एक है सेकेंडरी सेक्टर, एक है टर्शियरी सेक्टर। तो तीन टाइप के सेक्टर्स में काम करके तीन अलग-अलग हिस्से हैं बच्चों इकोनॉमी के जिसमें लोग काम करते हैं और पैसा कमाते हैं। प्राइमरी सेक्टर में वो सारी की सारी एक्टिविटीज आती हैं जहाँ पर आप नेचर से जुड़ी हुई गतिविधियों को परफॉर्म करके पैसा कमा रहे हो। तो प्राइमरी सेक्टर के अंदर agriculture, forestry, animal husbandry, fishing, poultry farming, mining, quarrying, तो ये सारी चीजें जहाँ पर आप नेचर को एक्सप्लॉइट करके किसी एक्टिविटी को परफॉर्म कर रहे हो कि आपने एक खेत देखा, वहाँ खेती करी, आप जो अपनी भेड़ बकरियों को चारा चरवाते हो, फिर वही जो है मतलब एनिमल हस्बेंड्री वाला टास्क परफॉर्म कर रहे हो, एनिमल प्रोडक्ट्स को बेच के गुजारा कर रहे हो, फिशिंग कर रहे हो, फिशेस को बेच रहे हो, पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हो, ठीक है, उसी के साथ साथ क्वारिंग, माइनिंग, मिनरल्स वगैरह एक्सट्रैक्ट कर रहे हो। तो ये सारी चीजें आप नेचर को, जो नेचर में ऑलरेडी चीजें अवेलेबल है उन्हीं को एक्सप्लॉइट करके परफॉर्म कर रहे हो। That is why they are a part of the primary sector. तो बहुत से लोग इस प्राइमरी सेक्टर में रहकर पैसा कमाते हैं। दूसरा सेक्टर आता है हमारा सेकेंडरी सेक्टर, जिसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग की एक्टिविटी को परफॉर्म करा जाता है। मतलब कि बच्चों जहाँ पर सामान बनाया जा रहा है, ठीक है, तो वो सारा की सारी चीज सेकेंडरी सेक्टर में आती है। जैसे कि अगर मैं बोलूं कि लकड़ी से, लकड़ी से आपने फर्नीचर बनाया, आपको जो है कॉटन, रॉ कॉटन मिली, उस रॉ कॉटन से आपने कॉटन का कपड़ा बनाया। तो ये जो सारी एक्टिविटीज होती हैं मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज होती हैं, और इसको हम सेकेंडरी सेक्टर में पुट इन करते हैं। तो all the people working in the manufacturing sector are a part of the secondary sector. फिर लास्ट टाइप की सेक्टर, uh, जो लास्ट टाइप का आता है वो है टर्शरी सेक्टर, जिसके अंदर कोई सामान प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, बल्कि यहाँ पे सर्विसेज प्रोड्यूस की जा रही हैं। जैसे कि बच्चों जो लोग services, trade, transport, communication, banking, education, health, tourism और इंश्योरेंस, इन सब चीजों में इन्वॉल्व है। चाहे टीचिंग की भी बात कर लो, टीचिंग इज आल्सो सर्विस, यहाँ पर हम कोई गुड थोड़ी प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। So everyone who is involved in producing services is a part of the tertiary sector, ठीक है बच्चों, ऑल राइट। तो ये तीन सेक्टर्स होते हैं जिसमें लोग काम कर रहे हैं और लोग अर्न कर रहे हैं। अब इन सभी एक्टिविटीज के साथ हमारी नेशनल इनकम में वैल्यू ऐड की जाती है। ऑब्वियस सी बात है, सपोज मैं बोल रही हूँ कि जितने लोग प्राइमरी सेक्टर में काम कर रहे हैं वो चार करोड़ कमा रहे हैं, सेकेंडरी सेक्टर वाले छह करोड़ कमा रहे हैं, टर्शरी सेक्टर वाले बारह करोड़ कमा रहे हैं। तो ये सारी चीजें मिलाकर हमारे नेशनल इनकम का हिस्सा बन जाएँगे कि इस सेक्टर से इतनी कमाई आ रही है, इससे इतनी आ रही है, इससे इतनी आ रही है, सबको जोड़कर हमारी नेशनल इनकम आ जाएगी। अब बच्चों इकोनॉमिक एक्टिविटीज के भी दो पार्ट्स होते हैं। हर इकोनॉमिक एक्टिविटी के भी दो हिस्से होते हैं, एक होती है मार्केट एक्टिविटी, एक होती है नॉन मार्केट एक्टिविटी। यार market activity, non market activity का यह मतलब है कि सपोज एक किसान है, ठीक है, प्राइमरी सेक्टर का काम हो गया, मतलब कि वो एग्रीकल्चर परफॉर्म कर रहा है, उसका खेत है। अब उस खेत में ना वो क्या करता है, सपोज पांच किलो चावल उसने प्रोड्यूस करा है, ठीक है, फाइव केजीज ऑफ राइस उसने इस खेत में प्रोड्यूस करा है। अब वो फार्मर कहता है कि यार देखो फोर केजीज जो चावल है ना वो तो मैं मार्केट में बेच दूँगा और पैसा कमा लूँगा, अब चार किलो का जितना भी पैसा मिलता है वो मैं कमा लूँगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा चावल अपने परिवार के लिए भी तो चाहिए। तो वो क्या करता है, एक किलो जो चावल है वो अपनी फैमिली के लिए रख लेता है, ठीक है। तो वन केजी जो राइस है वो अपने परिवार के लिए रख लेता है, जिसका मतलब ये है कि इस एक किलो से उसने कोई पैसा नहीं कमाया। तो ये एक नॉन मार्केट एक्टिविटी होगी where you have not earned money and which was done for self consumption. वहीं पे जो फोर केजीज था जिसको उसने बेचा, अब इकोनॉमिक एक्टिविटी तो परफॉर्म करी है ना, बट उस इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर कुछ पार्ट ऐसा था जिससे उसने पैसा कमाया, कुछ ऐसा हिस्सा था जिससे उसने पैसा नहीं कमाया।
ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला जो सेल्फ कंजम्पशन वाला ये हट जाता है, नेशनल इनकम में जिससे आपने पैसा कमाया है सिर्फ वही चीज जोड़ी जाएगी। अब बच्चों मेरा आपसे एक बड़ा ही सिंपल सा सवाल है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। मैं आपसे सिर्फ इतना पूछना चाहती हूँ कि आप लोग जोमैटो, स्विगी इन सब प्लेटफॉर्म से ऑर्डर करते हो खाना, तब तो आप पैसा देते हो और ऑब्वियस सी बात है कि वो तो नेशनल इनकम में जुड़ता होगा। लेकिन जब आपकी मम्मी घर पे इतना काम करती हैं, आपके लिए खाना बनाती हैं, है ना, सफाई करती हैं घर की, तो क्या वो एक्टिविटी इकोनॉमिक एक्टिविटी में आएगी? और अगर आएगी या नहीं आएगी तो उसके पीछे रीजन क्या है कि अगर वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है तो रीजन क्या है, या फिर अगर वो इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं भी है तो उसके पीछे रीजन क्या है? मुझे जरूर इसका आंसर कमेंट्स में दीजिएगा। I am very very intrigued कि आप लोग क्या लिखोगे। ठीक है, चलो अभी आगे चल लेते हैं। यहां पर आ जाइए बच्चों और बात कर लेते हैं division of labour between men and women. अब बच्चों लेबर तो काम कर ही रही है, प्राइमरी सेक्टर में भी काम कर रही है, सेकेंडरी में भी काम कर रही है, टर्शरी में भी काम कर रही है, लेकिन एक जेंडर डिवीजन देखने को मिलता है मेन और विमेन के बीच में। अब ऐसा डिवीजन क्यों है कि कुछ सेक्टर में, जैसे यार एक बार ना अपनी आंखें बंद करो, मैं तुम्हें जब बोलूंगी ना डॉक्टर, तुम्हारे दिमाग में क्या एक मेल इमेज आ रही है या फीमेल इमेज आ रही है? मैं जब बोलूंगी इंजीनियर, तुम्हारे दिमाग में क्या एक मेल इमेज आ रही है, फीमेल इमेज आ रही है? मैं बोलूंगी पायलट, तुम्हारे दिमाग में क्या इमेज आ रही है? इन तीनों ही सिनेरियोज में मुझे पता है कि मैक्सिमम बच्चों के दिमाग में एक मेल इमेज आई होगी, लेकिन वहीं पे अगर मैं नर्स बोलूं, टीचर बोलूं, हाँ, तो इन सब सिनेरियोज में तुम्हारे दिमाग में एक फीमेल इमेज आएगी। तो हमारी सोसाइटी में ना कहीं ना कहीं कुछ चीजें मानी जाती हैं कि मेल डोमिनेटेड हैं, कुछ चीजें मानी जाती हैं कि फीमेल डोमिनेटेड हैं। तो कुछ ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रीजंस की वजह से, हिस्टोरिकल और कल्चरल रीजंस की वजह से there is a division between the labour, ठीक है, between men and women. Women generally look after domestic chores, men work in the fields. महिलाएं जनरली घर का काम करती हैं और आदमी जो है बाहर खेत में काम करने जाते हैं, गांव में अगर हम बात करें। ऐसा क्यों है? So education skill are the major determinants of earning of any individual in the market. Majority of women have meager education and a low skill formation. तो यार शुरू से ही ना ऐसा माना जाता है, ऐतिहासिक रूप से ये, ये एक सिनेरियो चलता हुआ आ रहा है कि यार लड़की पढ़ लिख के क्या करेगी, लड़की को कल को शादी करके दूसरे घर जाना है, दूसरे घर पे जाकर अपने पति का ख्याल रखना है, अपने ससुराल वालों का ख्याल रखना है, अपने बच्चों का ख्याल रखना है, राइट, घर का काम करना है, झाड़ू पोछा करना है, खाना बनाना है, यही सब करना है। तो एक वही जो सोच चलती हुई आ रही है ना, इस रीजन की वजह से बहुत सी फैमिलीज अपने बच्चों को नहीं पढ़ाती, स्पेशली गर्ल चाइल्ड को नहीं पढ़ाती, बच्चों को नहीं, लड़कों को पढ़ाएंगी, अपनी जो गर्ल चाइल्ड होगी उसको नहीं पढ़ाएंगी। तो that is very very sad.
Uh, मतलब मैं यहाँ पर आपको एक कहानी बताती हूँ। सो लाइक मेरे घर पे एक हाउस हेल्प काम करती थी। सो वो ना बहुत दूर से आई थी, लाइक बंगाल में किसी एरिया से आई थी, और वो बहुत छोटी थी जब वो आई थी, तो लाइक मुझे याद है। तो मैंने ना मतलब उनसे जब पूछा कि यार आप मतलब आपने पढ़ाई लिखाई कहाँ तक करी, कौन सी क्लास तक, तो she was like कि I have not studied at all. तो उन्होंने बिल्कुल पढ़ाई लिखाई कभी करी ही नहीं थी। और मैंने जब पूछा तो वो कहती नहीं मेरे घर में मतलब हमारे तीन चार भाई थे और हम एक दो बहनें थे, तो हम लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता था, पर जो मेरे भाई थे उनको पढ़ाया जाता था, क्योंकि ये माना जाता था कि लड़कियां पढ़ के क्या करेंगी, तभी हमें जो है ऐसे काम करने के लिए भेज दिया गया है, शहरों में काम करने को भेज देते हैं लड़कियों को, है ना, डोमेस्टिक वर्क के लिए भेज देते हैं या फिर उनकी शादी ब्याह कर देते हैं। तो सिंपल सी वही चीज़ है बच्चों की हमें लगता है कि हम लोग शहरों में रहते हैं, बड़े-बड़े शहरों में रहते हैं, तो हमारे पेरेंट्स लड़कियों और लड़कों में भेदभाव नहीं करते हैं उतना, बट हाँ ऐसी सोच आज भी बहुत सारे इलाकों में कायम है जहां पर ये माना जाता है कि यार वो गर्ल चाइल्ड है, what will you do, उसको पढ़ा लिखा के भी क्या ही करोगे, पैसा वेस्ट हो जाएगा, है ना, कल को काम वाम तो करना नहीं, घर का काम करना है उसको। तो ये सब चीजें होती हैं। और ऑब्वियसली किसी भी एक इंसान, एक इंसान ज्यादा कब कमाएगा, जब उसके पास एक अच्छी एजुकेशन है, एक अच्छा स्किल सेट है, राइट। अच्छी एजुकेशन और अच्छी skills के साथ ही आप एक अच्छी इनकम अर्न कर सकते हो। बट यहाँ पर जब आप लड़कियों को पढ़ाओगे ही नहीं, skills तो दूर की बात है, पढ़ाओगे ही नहीं, बेसिक एक स्टेप नहीं फुलफिल करोगे, तो how will they earn, they won't be able to earn. तो इसी वजह से मेजोरिटी जो महिलाएं हैं उनके पास बिल्कुल meagre education, low level of education, low skill formation है, जिस वजह से they are not earning that much and men are like in the, अगर हम देखें कि जो एक अच्छी हाई अर्निंग जॉब्स होती है वहां पर आदमी आपको ज्यादा मिलेंगे, औरतें कम मिलेंगी। क्यों? ऐसा नहीं है कि औरतें वो नौकरियां कर नहीं सकती, कर सकती हैं, बट क्योंकि उनको सोसाइटी के अंदर ही उस लेवल की एजुकेशन और उस लेवल का स्किल फॉर्मेशन नहीं दिया जाता, that is why they are not able to reach there only, पहुंच ही नहीं पाती, ठीक है। तो this is the reason women are paid low compare to men, आदमियों से कम भी उनको पे करा जाता है for the same work. Organised unorganised sector, बच्चों दो टाइप के और सेक्टर की डिवीजन है। Most women work where job security is not there. Employment in this sector is categorized by irregular low income, and in this sector there is an absence of basic facilities like maternity leave, child care and other social security systems. बच्चों देखो, ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर क्या होता है, जैसे आ, कुछ कंपनीज होती हैं जो कि गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड होती हैं, कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड नहीं होती। अब जो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड है तो उन्हें कुछ नॉर्म्स, पॉलिसीज, सरकारी नॉर्म्स और पॉलिसीज का पालन करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर हर चीज ऑर्गेनाइज्ड होती है, मतलब आपके पास एक सेट ऑफ रूल्स हैं, फॉर्मल चीजें हैं, जॉब सिक्योरिटी है, मतलब ऐसी कल को आपकी कोई ऐसे नौकरी छीन नहीं सकता है, तो उसको या तो आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा, नोटिस देना पड़ेगा, ऑल ऑफ दोज थिंग्स, ठीक है। ऐसे एकदम से नहीं कि कल से मत आना काम पे, नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, ठीक है। प्लस एक फिक्स्ड टाइम के बाद सैलरी आती है कि आपको पता है कि यार मंथ एंड में आएगी या मंथ की शुरुआत में सैलरी आएगी, ठीक है। और साथ ही में बहुत सारे बेनिफिट्स जैसे होता है, हम बोल सकते हैं gratuity, maternity leave, medical sick leaves, ये सारी लीव्स भी मिलती हैं, ठीक है। पीएफ वगैरह भी आपका, अ, ब-, मतलब दिया जाता है। तो ये सारे के सारे बेनिफिट्स आपको ऑर्गेनाइज सेक्टर में मिलते हैं। वहीं पे जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर होता है वो सरकार के साथ नहीं जुड़ा होता है, तो यहाँ पे कोई रूल्स रेगुलेशंस नहीं होते, काम पे रख लिया जाता है, कल को किसी भी दिन निकाल भी दिया जाएगा, ठीक है। और बहुत कम पैसा भी दिया जाता है, इरेगुलर वर्किंग कंडीशंस होते हैं कि कभी रखा कभी निकाल दिया, basic maternity leave, child care, ये सारी, अ, सोशल सिक्योरिटी सिस्टम, ये सब चीजें मौजूद ही नहीं होती, कोई बेनिफिट नहीं दिए जाते। अब एक और रीजन कि महिलाएँ कम क्यों कमा रही हैं आदमियों से, तो वो तो ये वो हमने आपको बताया कि उनको ना मतलब पढ़ाया लिखाया भी उतना नहीं गया, साथ ही में उनको skills भी उतनी नहीं प्रोवाइड की गई। साथ ही में maximum women are working in the unorganised sector. अब क्योंकि वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रही हैं तो एक तो उनको कोई बेनिफिट्स नहीं मिल रहे, इरेगुलर वर्किंग कंडीशन है, जॉब सिक्योरिटी नहीं है, लो इनकम है। आदमी मैक्सिमम हमारे ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। देखो, women with high education, skill formation paid at par with men. Among the organized sector, teaching, medicine attract them the most. Some women have entered administrative and other services, including the jobs that need high levels of scientific and technological competence. तो ये ना आपको ये जो भेदभाव देखने को मिलेगा आदमी और औरतों के इनकम में, वो आपको तभी देखने को मिलेगा अगर महिलाएँ अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रही हैं और आदमी ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। बट जो महिलाएँ आदमियों के साथ ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रही हैं, कंधे से कंधा मिला के चल रही हैं, तो वहाँ पर आपको ये इनकम डिस्पैरिटी देखने को नहीं मिलेगी, because they will be paid at par with the men. Same ही चीज है, सेम नौकरी कर रहे हैं तो सेम पैसा भी मिलेगा। तो जिन महिलाओं का स्किल फॉर्मेशन और एजुकेशन लेवल हाई है, they work in the organised sector majorly. वो थोड़ा स्टीरियोटाइप रहता है कि हाँ टीचिंग और मेडिसिन के अंदर सबसे ज्यादा महिलाएँ जाती हैं क्योंकि वो थोड़ा सेफ जॉब लगती है in terms of the security purposes. और, अ, बहुत सी ऐसी जॉब्स हैं जहाँ पर high level scientific technological knowledge चाहिए, वहाँ पर भी आजकल महिलाएँ बहुत ज्यादा देखने को मिल रही हैं हम लोगों को। ऑलराइट, चलो चलिए जी आ जाओ। अभी हम लोग आगे चल लेते हैं और आगे चलकर बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन। यार हम सभी को पता है कि इंडिया के अंदर पॉपुलेशन, जनसंख्या तो बहुत ज्यादा है, क्वांटिटी तो बहुत ज्यादा है, पर क्या इस क्वांटिटी में वो क्वालिटी है? तो क्वालिटी कैसे आएगी? पहली बात तो क्वालिटी, आप कभी कपड़ा भी कुछ खरीदने जाते हो तो आप देखते हो ना कि कितना, जितना घटिया क्वालिटी का कपड़ा होता है उतना सस्ता, और जैसे जैसे क्वालिटी इंप्रूव होती जाती है कपड़े की उतना ही महँगा होता जाता है वो कपड़ा। तो यार ऐसे ही हम भी लोग कैसे अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करते जाएँ और ज्यादा वैल्यूएबल बनते जाएं अपने देश के लिए, तो वो वाली चीज है। अब तीन चीजें डिटरमिन करती हैं किसी भी पॉपुलेशन की क्वालिटी को। तीन चीजें क्या है? एक है आपकी शिक्षा यानी कि एजुकेशन, दूसरा है आपका स्वास्थ्य यानी कि आपकी हेल्थ, और तीसरी चीज है skills जो जो आपने गेन करी हैं, एक्वायर करी हैं। ठीक है, तो क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन डिपेंड करता है आपकी लिटरेसी रेट पर, जो कि बच्चों एक तरीके से आपका एक एजुकेशन का इंडिकेटर है। हेल्थ के बारे में भी अगर यहाँ लिखा है लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ठीक है, तो हेल्थ कंडीशन क्या है पॉपुलेशन की, लाइफ एक्सपेक्टेंसी से इंडिकेट किया जाता है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होती है? The average number of years a person is expected to live. जितनी ज्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी रहेगी उतनी ही बेहतर हेल्थ कंडीशंस रहेंगी। साथ ही में स्किल जो कि एक इंसान ने एक्वायर की है। क्वालिटी पॉपुलेशन डिपेंड करती है ultimately decides the growth rate of the country. तो क्वालिटी जितनी अच्छी रहेगी एक देश के लोगों की, उतना ही ज्यादा वो देश आगे बढ़ेगा, आगे ग्रो करेगा। लिटरेसी और हेल्थ दो ऐसी चीजें हैं बच्चों जो कि पॉपुलेशन को एक एसेट बनाती हैं। पढ़ाई लिखाई है, आपका स्वास्थ्य है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको और आगे लेकर जाएंगे, और जो skills आप गेन करते हो, तीन चीजें याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट रिमेम्बर दिस थिंग, कभी भी क्वालिटी की बात की जाए तो एजुकेशन, हेल्थ एंड skills, तो यही तीन चीजें आपको एक्वायर करनी है अगर आपको और ज्यादा अच्छा होते रहना है और ज्यादा लाइफ में आगे बढ़ते रहना है। ठीक है, आगे आ जाओ। सबसे पहले बच्चों हम लोग अब सबसे पहले डिटर्मिनेंट की बात करने वाले हैं जो कि क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन को सुधारेगा। अब जाहिर सी बात है कोई भी देश चाहेगा कि वो आगे बढ़े, वो और ज्यादा डेवलप करे। इंडिया भी चाहेगा कि वो और ज्यादा डेवलप करे। कैसे करेगा डेवलप? बच्चों अपने लोगों को एक अच्छी क्वालिटी का Resource बनाकर ह्यूमन Resource में कन्वर्ट करके ही वो देश आगे बढ़ सकता है। और ह्यूमन Resource में कन्वर्ट तभी वो देश कर पाएगा जब उसके देश के लोगों के पास अच्छी शिक्षा होगी और वो उस देश के जो लोग होंगे वो स्वस्थ होंगे। ठीक है, तो a good education and good health, these are the very two important factors जो कि देश को खुद ध्यान में रखने होंगे कि लोगों को ये दो चीजें प्रोवाइड करनी है अच्छे से, ताकि देश जो है देश आगे बढ़े, लोग भी आगे बढ़े अपनी लाइफ में, देश को भी आगे लेकर जाएं। सबसे पहली चीज है education. There is a provision made for providing universal access, retention, quality in elementary education with a special emphasis on girls. तो बच्चों की कोशिश की जा रही है कि सभी को पढ़ाई लिखाई में एक यूनिवर्सल एक्सेस प्रोवाइड करा जाए, यानी कि जो जो लोग पढ़ने की एज पे हैं वो सब स्कूल तक जा पाए या जहां से भी शिक्षा मिलती है उसको ग्रहण कर सकें।
एक्सेस, पहुंच जो है एजुकेशन की सभी के पास हो। तो यूनिवर्सल एक्सेस वाला पॉइंट क्लियर हुआ। रिटेंशन, रिटेंशन का मतलब यह है कि यार एक बार एक्सेस मिल गया, एक बार तुमने दाखिला ले लिया स्कूल में, कॉलेज में, जहां पर भी तुम पढ़ रहे हो, उसके बाद ऐसा नहीं है कि थोड़े से दिन पढ़े, एक साल पढ़े, एक साल एजुकेशन गेन करी और फिर निकल लिए। नहीं, ये नहीं करना है। हमें उस इंसान को रिटेन करके रखना है कि अगर किसी ने फर्स्ट क्लास में एडमिशन लिया है तो second, third, fourth, fifth, twelfth, जब तक स्कूल खत्म नहीं होता तब तक वो स्कूल में रहे, रिटेन करके उसको रखना है, ठीक है। तो retention is also very important. साथ ही में quality in elementary education. Elementary education क्या होती है? जो प्राइमरी लेवल एजुकेशन होती है, जब आप पांच सात साल के होते हो तब से चालू होती है और जब आप दस से तेरह साल के बीच में होते हो तब जाके वो खत्म होती है, ठीक है। तो उस एलिमेंट्री एजुकेशन को भी एक क्वालिटी वाला एजुकेशन मिल सके, एलिमेंट्री एजुकेशन सभी बच्चों को अच्छी क्वालिटी की मिल सके, स्पेशली लड़कियों को, गर्ल चाइल्ड को। अब यहाँ पे स्पेशल एम्फेसिस ऑन गर्ल्स क्यों लिखा है? मैम लड़कों को एजुकेशन नहीं प्रोवाइड करनी क्या? तो यार लड़कों को तो देखो माँ बाप भेज ही रहे हैं पढ़ने के लिए, बट लड़कियां जो हैं समाज का एक ऐसा हिस्सा है जिनको बहुत से माँ बाप पढ़ाई लिखाई से दूर रखते हैं। वही मैंने अभी आपको बताया था ना कि ऐसा सोचते हैं कि यार लड़की पढ़ लिख के क्या करेगी, तो इसी वजह से यहाँ पे स्पेशल एम्फेसिस लड़कियों के ऊपर किया गया है कि उनको तो मिले ही मिले एजुकेशन, जिनको नहीं मिल पा रही, ठीक है। साथ ही में establishment of pace setting schools like Navodaya Vidyalaya in each district. तो हर डिस्ट्रिक्ट, हर जिले के अंदर नवोदय विद्यालय जो है सरकार कंस्ट्रक्ट कर रही है ताकि बच्चे जो हैं जाके पढ़ लिख सकें। Vocational streams developed to equip large number of high school students with occupations related to knowledge and skills. Vocational streams को भी सेटअप किया जा रहा है। जैसे कि बच्चों देखो, हम जब पढ़ाई करते हैं तो वो हमारी किताबी पढ़ाई तक ही सीमित होती है, है ना। हम लोग थ्योरी पढ़ते हैं, थ्योरी पढ़कर एग्जाम दे आते हैं, हम करते हैं, हम बहुत कुछ आ गया। बट जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में काम करने के लिए आते हो तो आपको बहुत सारे एक स्किल सेट की जरूरत होती है। तो वोकेशनल स्ट्रीम्स ना यही सब होता है जो आपको किताबी नॉलेज से बाहर जो एक्चुअल वर्क है वो सब करना सिखाती है, ठीक है। तो वोकेशनल स्ट्रीम्स को भी सेटअप किया जा रहा है हाई स्कूल स्टूडेंट्स के लिए ताकि वो उसको भी एक्सेस कर सके, अपना स्किल सेट इंप्रूव कर सके। Expenditure on education as a percentage of GDP rose from 0.64% in 1951-52 to 3.0% in 2015-16, has remained stagnant around 3% from the past few years. अब बच्चों एजुकेशन पे जो पहले सरकार खर्चा कर रही थी उस खर्चे को भी उन्होंने बढ़ा दिया। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 51-52 यानी कि आजादी के टाइम के आसपास एजुकेशन पर पूरी जीडीपी में से सिर्फ 0.64% का खर्चा किया जा रहा था, बट अब जीडीपी में से 3% जो हिस्सा है 2015-16 में वो एजुकेशन पे किया जा रहा है और उसके बाद से वो एक तरीके से स्थगित हो गया है कि 3% तो खर्च ही रहे हैं, ठीक है। तो खर्चा तो बढ़ा है एजुकेशन के ऊपर। साथ ही में अब देखो एजुकेशन पे खर्चा बढ़ा है, लोगों के अंदर और जागरूकता आई है, लोग और पढ़ने लिखने को इच्छुक हुए हैं, तभी हम लोग देख सकते हैं कि हमारे देश में जो लिटरेसी रेट है यानी कि the people who can read and write, वो लिटरेसी रेट भी बढ़ गया है। तो टोटल अगर लिटरेसी रेट की बात की जाए तो इट इज 74.04% 8 प्रेजेंट।
वहीं पर एक थोड़ा जो है डिफरेंस देखने को मिलता है between the male and the female literacy rate. Male literacy rate 82.14% पे है और वहीं पे जो फीमेल लिटरेसी रेट है वो 65.46% पे है। So there is definitely a gap between the male and the female literacy rate. तभी बच्चों स्पेशल एम्फेसिस ऑन गर्ल्स की बात की जाती है, नहीं तो लोग सोचते हैं कि अरे ये भेदभाव क्यों, क्योंकि लड़कियों के अभी भी लिटरेसी रेट लड़कों के मुकाबले काफी कम है। Kerala retained its position by being on top with a 93.91% literacy rate, followed by Lakshadweep and Mizoram. Kerala जो है बच्चों भारत का एक ऐसा राज्य है जो कि लिटरेसी रेट के मामले में सबसे टॉप पर आता है। दैट मींस केरला के मुकाबले किसी और स्टेट में ऐसा नहीं है। सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग केरला में मौजूद हैं, वहां का लिटरेसी रेट 93.91 है। उसके बाद लक्षद्वीप सेकंड नंबर पे है विद लिटरेसी रेट ऑफ 92.28 और मिजोरम थर्ड नंबर पे आता है 91.58% लिटरेसी रेट के साथ। अब आप लोगों के लिए एक गूगल होमवर्क है कि आप लोगों को जाके थोड़ा बहुत सर्च करना है कि ऐसा कौन सा इंडिया का स्टेट है जहां लिटरेसी रेट लोएस्ट है, सबसे कम लिटरेसी रेट इंडिया के कौन से स्टेट में है। Let me know in the comments below. चलो आगे आओ, अब देखो और क्या-क्या कोशिश करी है। सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा यानी कि सबके लिए शिक्षा अभियान, ये जो चालू किया गया था, significant step providing elementary education to all children in the age group of 6 to 14 years by 2010। तो बच्चों इस प्रोग्राम को इसलिए लॉन्च किया गया था ताकि 2010 तक सारे के सारे जो एलिमेंट्री स्कूल चिल्ड्रन हैं, 6 से 14 साल के बीच में जितने भी बच्चे हैं उन सभी को एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके, कोई भी उस एजुकेशन से वंचित ना रहे। ये एक टाइम बाउंड इनिशिएटिव था। टाइम बाउंड का मतलब है कि एक समय, निर्धारित समय उन्होंने रखा था कि यार 2010 तक ही ना हमको सबको एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्रीय सरकार का इनिशिएटिव था, स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ पार्टनरशिप में, लोकल गवर्नमेंट्स और कम्युनिटी के साथ भी, ताकि बच्चों इस गोल को वो अचीव कर सके, इस उद्देश्य तक वो पहुंच सके। क्या उद्देश्य था? The universalisation of elementary education. Universalisation of elementary education का क्या मतलब है कि सभी को जो है, सभी को पढ़ने लिखने का मौका मिल सके और एलिमेंट्री एजुकेशन जो होती है, प्राइमरी लेवल एजुकेशन, सभी बच्चों तक वो पहुंच सके। ठीक है, तो दिस वाज द एम। आगे चलिए, एक और स्कीम जो हम लोग देखते हैं सरकार द्वारा जारी की गई mid day meal scheme. It has been implemented to encourage the attendance and retention of the children and improve their nutritional status. तो हम लोग देखते हैं कि यार जो मिड डे मील स्कीम है, मिड डे मील स्कीम का ये मतलब है कि जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं उनको स्कूल में ही लंच भी प्रोवाइड करा जाता है। ठीक है बच्चों, अब आप लोग सोचेंगे कि मैम ये लंच क्यों प्रोवाइड करा जा रहा है, ऐसा क्यों है गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर? तो यार देखो इसके पीछे ना देयर वर टू पर्पसेस, दो गोल्स थे। एक तो था अटेंडेंस एनकरेज करने का, दूसरा था बच्चों को रिटेन करने का। तीन गोल्स हैं, और न्यूट्रिशन इंप्रूव करने का।
अब जो गरीब घर के बच्चे हैं जिनको स्कूल में दाखिला तो मिल गया है पर वो बच्चे ना स्कूल जाते नहीं है, वो हल्के में लेते हैं स्कूल को, तो एटलीस्ट बच्चों वो इस लालच में तो स्कूल जाएँगे, ठीक है, कि यार स्कूल में ना हमें खाना मिलेगा, हमें लंच मिलेगा, तो इससे जो है अटेंडेंस इंप्रूव होगी। तो एक तो वो गोल था, प्लस दूसरी चीज है रिटेन कर पाओगे आपकी। अब बच्चा बोल रहा है कि यार आज तो खाना मिला है, कल भी मिलेगा, तो फिर वो कल भी स्कूल चला जाएगा, चलो पढ़ाई के उससे नहीं बट खाने के उससे तो चला जाएगा। और तीसरी चीज है कि हो सकता है क्योंकि वो बच्चे इतने गरीब घरों से आ रहे हैं, उनको जो है प्रॉपर न्यूट्रिशनल फूड ना मिलता हो, but mid day meal scheme के थ्रू, अ, जब उनको एक अच्छा सा मील मिलेगा तो उससे उनका जो न्यूट्रिशनल लेवल है वो भी इंप्रूव होगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो मिड डे मील स्कीम के थ्रू बच्चों के हेल्थ स्टेटस और एजुकेशन स्टेटस दोनों को ही इंप्रूव करने की कोशिश की जा रही है, रिटेंशन बढ़ाने की, अटेंडेंस बढ़ाने की, न्यूट्रिशन इंप्रूव करने की, सब कोशिशें एक साथ की जा रही हैं। उसी के साथ along with it the bridge courses, back to school camps have been initiated to increase the enrollment in the elementary education. बच्चों ब्रिज कोर्सेज यानी कि देखो कोई ऐसा बच्चा जिसने, अ, चौथी क्लास तक पढ़ाई करी, फिर उसने स्कूल छोड़ दिया, अब वो बड़ा हो गया उम्र में, अब, अब, अब मतलब एक तरीके से उसका सातवीं क्लास में एडमिशन लेने का टाइम है, बट पांचवी और छठी तो उसने क्लास अटेंड ही नहीं करी। तो bridge courses, bridge courses to fill the gap, कि अगर आपके दो तीन साल की एजुकेशन मिस हो गई है तो उस गैप को फिल करने के लिए ब्रिज कोर्स चलाया जा रहा है कि आपके जो ईयर्स हैं लाइफ के वो वेस्ट ना हो, and you can like after attending that bridge course आप सीधा जिस क्लास में एडमिशन लेना है उसमें एडमिशन लो। तो bridge courses back to school, यार अभी छोड़ दिया था स्कूल वापस आ जाओ, तो उसके लिए कैंप्स भी चलाए जा रहे हैं ताकि जो एनरोलमेंट है, जो दाखिला है एलिमेंट्री एजुकेशन में, उसको भी बढ़ाया जा सके और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को अट्रैक्ट किया जा सके, उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके। ट्वेल्थ प्लान जो सरकार ने निकाला था, इट एंडेवर्ड, यानी कि उसका जो है, अ, एक तरीके से उद्देश्य था to raise the country's gross enrolment ratio in higher education in the age group of eighteen to twenty three years. ये ऐसे झगमगाती सी, ये कोई दिवाली की लाइट नहीं है बच्चों, ये एक बच्चा पढ़ने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं कि जो ट्वेल्थ प्लान था सरकार द्वारा, उस प्लान का एम था कि जो कंट्री का एनरोलमेंट रेशियो है, जो दाखिले जो लोग लेते हैं, उस एनरोलमेंट रेशियो को बढ़ाना था हायर एजुकेशन में। अठारह से तेईस साल के जो, अ, एज ग्रुप है उसमें एनरोलमेंट रेशियो को इंक्रीज करने का उद्देश्य था। साथ ही में strategy focuses on increasing access, quality, adoption of state specific curriculum, modification, vocationalization, networking on the use of information technology. और स्ट्रैटेजी का फोकस था कि लोगों तक पहुँच बढ़ाएँगे, क्वालिटी इंप्रूव करेंगे हायर एजुकेशन की, स्टेट स्पेसिफिक करिकुलम को अडॉप्ट किया जाएगा। तो जैसे तमिलनाडु है तो वहाँ के स्टेट स्पेसिफिक करिकुलम की बात की जा रही है, या फिर अगर कोई दूसरा पंजाब है वहाँ का स्टेट स्पेसिफिक करिकुलम, ठीक है, उसको अडॉप्ट किया जाएगा। मॉडिफिकेशन वो वोकेशनलाइजेशन, तो वही किताबी दुनिया से बाहर निकलकर जो प्रैक्टिकल चीजें उनको सीखो। Networking on the use of information technology, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो आजकल के टाइम में एकदम नई चीज है, है ना। आईटी के फील्ड में इतनी सारी जॉब्स है, इतनी सारी नौकरियाँ हैं, बहुत सारी नॉलेज है, it's a vast field to explore, right. तो उसकी भी नॉलेज प्रोवाइड करने की कोशिश की जा रही है लोगों को। ओके, झगमग झगमग बंद हुआ है, आगे देखिए। द प्लान, ट्वेल्थ प्लान की बात हो रही है, it also focuses on distance education, convergence of formal, non formal, distance and IT education institutions. तो इस प्लान का फोकस ये भी था कि जो डिस्टेंस एजुकेशन होती है, जैसे बच्चों ओपन स्कूलिंग होता है, राइट, कि आप एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लेते हो बट आपको रेगुलर बेसिस पे उसको अटेंड नहीं करना है, you just have to study and जब एग्जाम्स होंगे आपको पता चल जाएगा। तो उस डिस्टेंस एजुकेशन में आप सिंपली अगर कोई काम भी करें तो वो भी कर सकते हैं और फिर जाके जब एग्जाम्स हैं उनको दे सकते हैं। Convergence of formal, non formal, distance and IT education institutions. Convergence का मतलब है जोड़ दो फॉर्मल एजुकेशन को नॉन फॉर्मल एजुकेशन के साथ, डिस्टेंस एजुकेशन के साथ, आईटी एजुकेशन, सब चीजें मिलाकर बच्चे को प्रोवाइड की जाएँ। Over the past 50 years, there has been a significant growth in the number of university and institutions of higher learning in specialized areas. तो अभी तक हम लोग थोड़े टाइम पहले तक बात कर रहे थे एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए सरकार ने क्या-क्या करा है, बट उसी के साथ देखो यार हायर एजुकेशन के लिए भी पिछले 50 साल में बहुत ज्यादा ग्रोथ यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशंस जो हैं, स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशंस, उन सब में भी देखने को मिली है, ताकि हायर एजुकेशन को भी और ज्यादा अच्छा बनाया जा सके। अब जो है हम लोग हेल्थ पर आ रहे हैं, लेकिन हेल्थ पे आने से पहले यार इस चीज को समझना बच्चों, बहुत सारी कोशिशें सरकार करती है एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, lot of things are done, but problem वही है कि हम लोगों के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ से बच्चे पढ़ तो लेते हैं बट इतना ज्यादा ड्रॉबैक्स है ना वहाँ पर कि आपने बस एक डिग्री तो ले ली बट उस क्वालिटी की एजुकेशन आपको प्रोवाइड नहीं की जाती। आपने सुना होगा बहुत बारी इंसिडेंसेस, मेरे को तो ये याद आ रहा है, मेरे आ, मतलब मैं ना एक जगह पे जहाँ पे रहती थी, मेरे घर के सामने एक गवर्नमेंट स्कूल था। उस गवर्नमेंट स्कूल से बीच में कुछ बच्चे भाग रहे होते थे, स्कूल से निकल कर भाग रहे होते थे और उनको टीचर जो है पकड़ के ला रहे हैं और वो बच्चा रो रहा है कि मेरे को क्यों लेके जा रहे हो। तो मतलब मुझे वो सिनारियो समझ में नहीं आता है, मतलब या तो बच्चों के अंदर वो लैक ऑफ इंटरेस्ट है, they don't want to study, या फिर what is it, there is like the lack of quality education जो कि प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है। तो we need to actually focus on those areas जहाँ पे हम लोग लैक कर रहे हैं। हो सकता है कि वो टीचर्स के मामले में हो, टीचर्स ज्यादा इंटरेस्टेड ना हो, हो सकता है वो बच्चों के मामले में हो। तो कैसे उन लूप होल्स को हम ब्रिज करेंगे, how do we like focus on that, change that whole scenario, we need to look at that as well. ठीक है, now let's come to the health, which is the second thing. अब यार हेल्थ कितनी ज्यादा क्रूशियल है ये चीज तब पता चलती है इंसान को जब वो बीमार पड़ता है।
कोविड के टाइम पर किसी ने सोचा नहीं होगा कि ऐसा पैंडेमिक आ जाएगा, और जब लोगों ने अपने आसपास देखा कि कितने लोग बीमार हो रहे हैं, बहुत बुरी तरीके से बीमार हो रहे हैं, how they are falling ill, how they are fighting for their lives, then we actually at that point I remember कि people realized the actual value of their health, है ना। अपने आसपास के सिनेरियो को देखकर लोगों को समझ में आया कि यार हमारी ये जो जान है तो जहान है, जान है तो जहान है, वो तब तब समझ में आया था। तो वही बात है कि यार टिल द टाइम अपने आसपास कुछ नहीं होता है या अपने साथ कुछ गलत नहीं होता है, अपनी हम हेल्थ का कभी-कभी ध्यान नहीं रखते हैं। एंड हेल्थ मैं आजकल के टाइम में तो ये बोलूंगी it's not just your physical health, ठीक है, it's also about the mental health which needs to be talked about a lot. We like kind of forget focusing on it, but हाँ मेंटल हेल्थ भी काफी ज्यादा जरूरी है। जब तक यहाँ पे सुख चैन नहीं है तब तक बाकी हेल्थ का ख्याल रखना भी आ, मतलब बेकार है, ठीक है। So health as a whole is very very important for one's wellbeing, and आप हेल्दी हो तभी आप कोई काम कर सकते हो ढंग से, तभी आप एजुकेट हो पाओगे अगर आप हेल्दी होगे, तभी आप कोई काम कर पाओगे अगर आप हेल्दी होगे, तभी आप कमा पाओगे। अगर सेहत आपकी ठीक नहीं है तो सब बाकी सब बेकार है यार, सब कुछ, ठीक है। अल्टीमेटली यहाँ पर देखिए हर फर्म को अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना होता है बच्चों। कोई भी कंपनी होगी, कोई भी जगह होगी, they want to maximize their profit, और प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने के लिए ऑब्वियस सी बात है they would need such people to work under them जो कि काम करे, बहुत डिलिजेंटली काम करे, राइट, पूरे लगन के साथ काम करे, जो हेल्दी पॉपुलेशन हो। अगर कोई एम्प्लॉय को मैं हायर करती हूँ, मेरी एक कंपनी है, मैं हायर करती हूँ और वो एम्प्लॉय बस बीमार ही पड़ा रहता है पूरे टाइम, वो कह रहा है कि मैं आज बीमार हूँ, कल बीमार हूँ, परसों बीमार हूँ, तो यार मैं क्या करूँ फिर, मेरे लिए तो वो इंसान ही यूजलेस है फिर, राइट। तो ऐसे तो फर्म अपना प्रॉफिट कैसे मैक्सिमाइज कर पाएगा? उसको ऐसे एम्प्लॉयज चाहिए जो कि बहुत हार्ड वर्किंग हो, जो कि हेल्दी लोग हों, बीमार कम पड़े या पड़े ही ना। तो health of a person also helps him to realize his or her potential and the ability to fight illness. एक इंसान का हेल्थ, अगर आप हेल्दी इंसान हो तो आपको, आप ये भी रियलाइज करोगे कि what all potential you have, क्या क्या आप अपनी लाइफ में कर सकते हो, क्या क्या उखाड़ सकते हो, ठीक है, कहाँ तक जा सकते हो, if you will be healthy. अगर आप बीमार पड़े रहोगे तो यार बीमार जब इंसान होता है ना उसको कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, उसका कुछ करने का मन नहीं करता है। तो you have to be healthy in order to realize your potential, and also तब आपको ये भी रियलाइज होता है कि हम इलनेस यानी कि बीमारी को भी फाइट कर सकते हैं। If you are a healthy person तो बहुत जल्दी जल्दी आप बीमारी को फाइट करके भी निकल सकते हो। वन या he or she won't be able to maximize his or her output to the overall growth of the organization. अगर आप हेल्दी नहीं हो तो आप ना तो अपना आउटपुट मैक्सिमाइज कर पाओगे, ना खुद प्रोडक्टिव रह पाओगे, ना जहां पर आप वर्क कर रहे होगे, जहां पर काम कर रहे होगे वहां का प्रॉफिट मैक्सिमाइज कर पाओगे। गुड फॉर नथिंग वाली सिचुएशन हो जाएगी। इसी वजह से health is a very indispensable basis for realizing one's wellbeing. इसलिए यार हेल्थ बहुत ही ज्यादा क्रूशियल है अपनी वेलबींग को रियलाइज करने के लिए। We need to stay healthy for that. आगे देखिए, So the improvement in the health status of the population is a priority of the country. Our national policy aims at improving the accessibility of healthcare, family welfare and nutritional service with a special focus on the underprivileged segment of the population. तो जाहिर सी बात है कि हमारा देश जो है उसके लिए प्रायोरिटी पर है कि हमारी जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, उसका हेल्थ स्टेटस और भी बेहतर बनाना। हमारे जो देश की नेशनल पॉलिसी है, it aims at improving accessibility of health care, family welfare, nutritional service with a special focus on the underprivileged segment of the population. और बच्चों हमारे जो नेशनल पॉलिसी है उसका भी यही उद्देश्य है कि सभी लोगों को हेल्थ केयर तक, जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वहां तक पहुंच मिल सके, ठीक है, फैमिली वेलफेयर का लोग ख्याल रख सके और न्यूट्रिशनल सर्विसेज उनको मिल सके with a special focus on the underprivileged segment of the population. जैसे education में गर्ल चाइल्ड पे स्पेशल फोकस था, हेल्थ केयर में अंडर प्रिविलेज सेगमेंट पर फोकस किया जा रहा है। अंडर प्रिविलेज यानी कि बच्चों वो सारे लोग जो गरीब हैं, जो स्वास्थ्य सेवाओं से वंचित हैं। आप लोगों ने अभी इस चैप्टर के स्टार्टिंग में विलास की कहानी पढ़ी थी और वहां पर आपने देखा था कि किस तरीके से जब वो बीमार पड़ते हैं, उनको अर्थराइटिस होता है, तो उनकी फैमिली के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो उस बच्चे को डॉक्टर तक भी लेकर जा सके। ऐसे बहुत लोग होते हैं यार जो गरीब हैं, जिनके पास पैसा नहीं होता और बहुत बहुत बीमारियां उनको लग जाती हैं। How will they get over that? They don't even have the money to like treat themselves. तो वो तो बहुत ही गलत स्थिति है, है ना। तो इसी वजह से जो अंडर प्रिविलेज सेगमेंट है, जिनको शायद वो सेवाएं नहीं मिल पा रही, स्वास्थ्य सेवाओं तक, स्वास्थ्य सेवाओं तक वो पहुंच नहीं पा रहे, उन तक पहुंचाना भी है और उन पे स्पेशल फोकस भी किया गया है। Over the last five decades, पिछले पचास सालों की अगर बात की जाए तो India has built a vast health infrastructure. बहुत अच्छा हमने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करा है, मैन पावर को भी डेवलप करा है which is required at the primary, secondary, tertiary sector in government as well as in the private sector. तो गवर्नमेंट अस्पताल हो, प्राइवेट अस्पताल हो, वहां पर हमने जो मैन पावर है, यानी कि बच्चों जो हमें लोग चाहिए उन अस्पतालों के अंदर, चाहे वो डॉक्टर्स हो, नर्सेज हो, बाकी स्टाफ हो, तो उन सभी स्टाफ को भी हमने डेवलप करा है, मतलब वो भी स्टाफ हमारा ग्रो ही करा है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी लेवल पर। These measures which have been adopted have increased the life expectancy to over 68.3 years in 2014. तो यार ये जितने भी हमने मेजर्स अडॉप्ट करे अपनी हेल्थ कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए, देश की हेल्थ सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए, तो इसका रिजल्ट भी हमको देखने को मिला है और देश के अंदर जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो भी बढ़ गई है। तो 2014 के अंदर लाइफ एक्सपेक्टेंसी वाज 68.3 इयर्स। ओके, तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब होता है average number of years a person is expected to live, और ये जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है ये कैलकुलेट करी जाती है बर्थ रेट और डेथ रेट के हिसाब से कि एवरेज बेसिस पर लोग किस साल में मर रहे हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से कैलकुलेट करी जाती है। जितनी ज्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी होगी मतलब उतना ही बेहतर हेल्थ कंडीशन जो है आपके देश में एग्जिस्ट कर रहा है।
करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है इसको जरूर फाइंड आउट कीजिएगा। Infant mortality rate has come down from, come down, ठीक है, तो काम डाउन बच्चों गाना आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन यहाँ पर come down infant mortality rate नीचे आ गया है, इसकी बात की जा रही है। 147 था 1951 में और अभी जो है 34 हो गया है 2016 में। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होता है बच्चों? जैसे हजार बच्चे पैदा हो रहे हैं किसी जगह पर, एक साल की उम्र पहुँचने से पहले कितने बच्चे उस हजार बच्चे के प्रपोर्शन में मर जाते हैं, तो that is the infant mortality rate. Alright, कि इन्फेंट में कितना डेथ रेट है उसको कैलकुलेट करा जाता है। तो ऑब्वियसली बात है, जितना कम इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट होगा उतनी बेहतर हेल्थ कंडीशंस हैं, जितना बड़ा इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट होगा उतनी खराब हेल्थ सर्विसेज हैं। तो यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि 1951 में 147 was the infant mortality rate और 2016 में वो रेट नीचे आ गया है 34 तक। That means definitely we have improved a lot. Crude birth rates have dropped to 20.4 and death rates to 6.4 within the same duration of time. तो यार बर्थ रेट का ड्रॉप होना अच्छी चीज है, लोगों को थोड़ी समझ में आ रहा है कि यार देश में वैसी कमी नहीं है पॉपुलेशन की, तो इतने भी बच्चे पैदा मत करो। तो बर्थ रेट में भी ड्रॉप आया है और डेथ रेट में भी ड्रॉप आया है सेम ड्यूरेशन ऑफ टाइम में। लाइफ एक्सपेक्टेंसी में इंक्रीज और इंप्रूवमेंट इन चाइल्ड केयर बहुत ही यूजफुल रहते हैं to assess the future progress of the country. तो देश आगे कितना बढ़ेगा ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी से आप जज कर सकते हो। चाइल्ड केयर में जो इंप्रूवमेंट आई है उससे भी आप जज कर सकते हो कि देश का फ्यूचर भविष्य क्या रहेगा। ओके, हेल्थ का भी जो टॉपिक है वो कंप्लीट हुआ है, बट यार देखो बात वही है कि अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम है। हमें पता है कि सरकारी अस्पताल हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो लोगों की हेल्थ केयर का ध्यान रख रहे हैं, बट क्या वो उस लेवल के डेवलप्ड हैं? अगर आपको एक ऑप्शन दिया जाए गवर्न-, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाकर इलाज कराओ या प्राइवेट अस्पताल में जाकर कराओ, लोग प्राइवेट अस्पताल में आज भी क्यों जाते हैं? क्योंकि बहुत पुअर कंडीशंस में वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स एक तरीके से ऑपरेट कर रहे हैं, राइट? तो they need a lot of improvement, lot of improvement. और बच्चों अब एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है उसकी बात यहाँ पर इस चैप्टर में की जाएगी, विच इज अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि बेरोजगारी। क्या होती है बेरोजगारी? ये सवाल हमें एक दूसरे से पूछना चाहिए, मैम हम भी क्या बेरोजगार हैं क्या? बच्चों आप लोग बेरोजगार नहीं हो, ठीक है, so be happy with that, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट की रियल डेफिनेशन क्या है, let's look at that. Unemployment is said to exist when people who are willing to work at the going wages cannot find jobs. Unemployment एक ऐसी स्थिति को बोला जाता है जब जो लोग काम करना चाहते हैं एट द गोइंग वेजेस, कि यार मुझे पता है कि मार्केट में ना इस काम के इतने पैसे मिलते हैं, इस काम के इतने पैसे मिलते हैं और मैं उस पैसे पे काम करना चाहती हूँ, काम करना चाहती हूँ, लेकिन मुझे काम मिल नहीं रहा, ठीक है, but I am unable to find jobs, that state is known as unemployment. कि जब आप काम करना चाहते हो at the going wages but आपको नौकरी मिल नहीं रही, तो अगर कोई इंसान अपनी इच्छा से ही काम नहीं कर रहा है तो उसको हम अनएम्प्लॉयड नहीं बोलेंगे, वो तो करना ही नहीं चाहता काम, वो तो रहना चाहता है ऐसे, ठीक है। और, uh, इनएम्प्लॉय इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रूरल और अर्बन एरियाज, uh, में हमको देखने को मिलती है। नेचर ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट डिफर्स। लेकिन बच्चों ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है, ये जो बेरोजगारी है, अलग-अलग टाइप की बेरोजगारी आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि अगर हम ग्रामीण क्षेत्र यानी कि अगर रूरल एरियाज की बात करते हैं तो यहाँ पे स्पेसिफिकली सीजनल और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट आपको देखने को मिलेगी। वहीं पे अर्बन एरियाज के अंदर आपको मोस्टली एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलेगी। सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है मैं बताती हूँ। जैसे गाँव वगैरह में क्या होता है कि कोई किसान है, अब वो एक सीजन के लिए खेती करता है, ठीक है, अब एक सीजन के बाद ना उसका काम खत्म हो गया है, now for the next season he doesn't have anything to do, तो एक तरीके से वो एक सीजन के लिए एम्प्लॉयड है, एक सीजन के लिए अनएम्प्लॉयड है। तो दैट इज सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट कि आपके पास कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए काम था साल में, अब आपके पास काम नहीं है। दूसरे टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ पर आती है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। अब what is disguised unemployment? Disguised unemployment का मतलब होता है जब एक ही फील्ड पर, सपोज ये एक ही फील्ड है और इस फील्ड पर जैसे ये अंकल का फील्ड है और ये अंकल का पूरा परिवार इस फील्ड पे लग जाता है, अंकल की वाइफ है, अंकल के दो बच्चे हैं, अंकल की एक मम्मी है, सब लोग पाँच लोग मिलके काम कर रहे हैं उसी एक खेत पे। यार अगर ये पाँच लोग अलग-अलग जगह काम करते ना तो शायद ये और ज्यादा पैसा कमा लेते, बट क्योंकि ये पाँच लोग एक ही फील्ड में काम कर रहे हैं तो ये एक तरीके से अपने ही अपने आप को वेस्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि शायद उस फील्ड पे सिर्फ दो लोगों की जरूरत है। अगर अंकल आंटी भी काम कर लेते ना तो उतना ही पैसा कमा लेते जितना पाँच लोग मिलके कमा रहे हैं। बट अब क्या है, कुछ लोग काम तो कर रहे हैं बट उनके काम करने का कोई फायदा नहीं है, उससे कोई आउटपुट नहीं बढ़ रहा है, ना ही इनकम बढ़ रही है फैमिली की। So they are actually a waste. अगर ये तीन लोग यहाँ से निकलकर कहीं और जाके काम कर लें तो फैमिली की इनकम बढ़ जाए। अब बच्चों इस टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट को डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी बोला जाता है, इसको हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी बोला जाता है, ठीक है, इसको अंडर एम्प्लॉयमेंट भी बोला जाता है। तीन नाम इसके दिए जाते हैं क्योंकि देखो इस बेरोजगारी में आपको ऐसा दिख रहा है कि सब काम कर रहे हैं, बट क्या हर कोई अपने फुल पोटेंशियल का इस्तेमाल करके काम कर रहा है? तो नहीं, ठीक है, इसलिए वो अंडर एम्प्लॉयड है, ठीक है। और ये क्योंकि दिख नहीं पा रही अनएम्प्लॉयमेंट, तो इसलिए इसको हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी बोला जाता है और इसको डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट तो बोला ही जाता है। अर्बन एरियाज के अंदर जो अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलती है, यानी कि शहरों के अंदर जो बेरोजगारी देखने को मिलती है, दैट इज एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब जहां पे जो पढ़े लिखे लोग हैं डिग्री वगैरह के साथ, उनको भी काम नहीं मिल रहा है। जाहिर सी बात है ना, कल को पियोन का काम मिलेगा वो थोड़ी कर लेंगे कि कोई किसी ने इंजीनियरिंग की डिग्री ली है उसको पियोन का काम मिल रहा है, वो कह रहा है काम तो मिल रहा है ना कर लो ना, अरे नहीं, उसको जब तक अपनी डिग्री के हिसाब से काम नहीं मिलेगा वो नहीं करेगा, ठीक है। तो वही वाली चीज होती है। आई होप आपको ये तीनों टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट समझ में आई, अलग-अलग टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट है और रूरल एरिया में कौन सी पाई जाती है, अर्बन एरिया में कौन सी पाई जाती है, ये भी समझ में आया है आपको।
अब what does unemployment do? Unemployment से क्या-क्या नुकसान होते हैं, क्या-क्या बेरोजगारी से नुकसान होते हैं? सो ऑब्वियसली यार जो जो लोग बेरोजगार रह रहे हैं, मतलब जो काम करना चाहते हैं पर उनको काम नहीं मिल रहा, तो इससे this is leading to a wastage of the man power resources. अगर वो कहीं काम करते तो यार वो कुछ पैसा कमाते, उनकी भी कंडीशन इंप्रूव होती और देश भी, देश की जो इनकम है उसकी तरफ, नेशनल इनकम की तरफ भी उनका कंट्रीब्यूशन जाता, देश भी डेवलप होता, वो भी डेवलप होते। बट क्या ऐसा हो पा रहा है? नहीं, क्योंकि वो बेरोजगार बैठे हैं, ना तो वो देश की तरफ कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ना वो अपने लिए कुछ कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं। इस वजह से जो मैन पावर Resource है, यानी कि वो जो लोग हैं वो एक, एक तरीके से वेस्ट है। ठीक है, people who are an asset turn into a liability. जो लोग शायद देश के लिए फायदेमंद बन सकते थे, एक एसेट बन सकते थे, देश की जीडीपी में अपना योगदान दे सकते थे, आज वो एक बर्डन बन गए हैं देश पर, वो एक बोझ बन गए हैं क्योंकि उन्हें काम नहीं मिल रहा। तीसरी चीज है, there is a feeling of hopelessness and despair. यार ऑब्वियसली बात है कि अगर आप काम करना चाहते हो, आपने बहुत, अ, आप बहुत मेहनती हो या फिर आपने डिग्रीज ले रखी हैं, आपके पास skills हैं, बट फिर भी आपको काम नहीं मिल रहा, तो एक उम्मीद से आप खोने बैठते हो लाइफ से, है ना। अ, बहुत दुख का जो स्टेज है, कभी-कभी बच्चों लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं जब उन्हें काम नहीं मिलता है अपने हिसाब का, when they are unemployed, when, when they are not doing anything. So वो एक बहुत गंदी मेंटल स्टेट में वो लोग चले जाते हैं जहां पे उन्हें लगता है कि यार कुछ नहीं हो सकता अब हमारी लाइफ के साथ, we are a total waste. तो वो होपलेसनेस, उम्मीद छोड़ देते हैं जिंदगी से, उस स्टेज में भी चले जाते हैं। Then people also do not have enough money to support their family. लोगों के पास अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए भी ज्यादा पैसा नहीं होता है। पैसा कमा ही नहीं रहे तो कहां से पैसा होगा, ना तो अपने आप को सपोर्ट कर पा रहे हैं, ना तो परिवार को सपोर्ट कर पा रहे हैं। साथ ही में inability of educated people who are willing to work to find gainful employment implies a great social waste. यार जो पढ़े लिखे लोग हैं, जब वो बेरोजगार बैठे हैं ना, देखो समझ में आता है कोई अनपढ़ है उसको कुछ नहीं आता, उसको नौकरी नहीं मिल रही, तब भी समझ में आता है। बट जो पढ़े लिखे लोग हैं जब वो बेरोजगार बैठे हैं ना, तो इस एक तरीके से समाज, पूरे समाज का नुकसान हो रहा है, सोशल वेस्ट है। क्योंकि अगर वो पढ़ता लिखता, हो सकता है कि वो कल को और चार लोगों को पढ़ाता, कुछ करता, है ना। सपोज एक इंसान है, वो टीचर बनना चाहता था बट अभी उसको नौकरी नहीं मिल रही, कल को अगर वो पढ़ता लिखता तो शायद वो और बच्चों को एजुकेट करता और उनको आगे लेकर जाता। बट अभी एक तरीके से there is a social waste that is happening because that person is not able to find a job. Alright, तो ये तो सारे नुकसान हो गए। Dependence of the unemployed on the working population increases. Quality of, uh, life of an individual as well as of the society is adversely affected. Quality of life तो अफेक्ट होगी ही, आप कमा नहीं रहे हो, ठीक है। अगर आप कमाते आपका लाइफस्टाइल इंप्रूव होता, आपकी फैमिली का लाइफस्टाइल इंप्रूव होता, but now because you are not able to earn, तो आप खर्चा भी नहीं कर पाओगे, उतने से ही रिसोर्सेज में एकदम, अ, बंद के रह जाओगे। आपकी भी लाइफ खराब हो रही है, सोसाइटी भी एक तरीके से और डाउन हिल जा रही है। अनएम्प्लॉयड लोग, जो बेरोजगार लोग हैं, अगर वो ज्यादा रहेंगे तो जो बर्डन है बच्चों वर्किंग पॉपुलेशन पे वो और बढ़ता जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि देश के अंदर जब हम नेशनल इनकम या जीडीपी की बात करते हैं, वो सारी उन लोगों द्वारा कंट्रीब्यूट करी जाती है जो काम कर रहे हैं। अब सपोज मैं बोलूं कि एक एरिया है, यहाँ पे ना सौ लोग रहते हैं, ठीक है, there are hundred people who live here, जिसमें से फिफ्टी पीपल वर्क, ठीक है, and fifty people are unemployed. अब एक तरीके से इन्हीं पचास लोगों पे पूरा का पूरा भार पड़ गया है कि उन्हीं को ही नेशनल इनकम अर्न करनी है, उन्हीं को ही जीडीपी की तरफ कंट्रीब्यूट करना है, क्योंकि बाकी तो लोग जो है हो सकते हैं ना, अब इस पचास में से हो सकता है कुछ लोग बूढ़े हों, कुछ बच्चे हों, बीस तीस लोग हों जो अनएम्प्लॉयड हों, जिनको नौकरियां नहीं मिल रही, तो उन सबका बर्डन जो है इस वर्किंग पॉपुलेशन पे आ जाता है। ये वाली बात हो रही है। ऑलराइट, आगे देखो, बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज हमको एक पता चलेगी। अच्छा, When a family has to live on a bare subsistence level, there is a general decline in its health status, rising withdrawal from the school system. और हाँ, यहाँ पर बच्चों फिर से एक विशियस साइकिल क्रिएट होगी। अगर एक फैमिली को एक बेयर सबसिस्टेंस लेवल पे रहना पड़ता है, यार अगर मतलब घर में कोई कमाएगा नहीं, अगर अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा रहेगी, ठीक है, घर की इनकम नहीं बढ़ रही है, तो फैमिली को जो थोड़ा बहुत उनके पास पैसा है उसी में गुजारा करना पड़ेगा। एक बेयर सबसिस्टेंस, अपना जो जीवन यापन है वो उन्हीं कुछ कम पैसे में करना पड़ेगा। रोटी कपड़े मकान के लिए भी वो तरस जाएंगे, तो वो सब चीज है। बेयर सबसिस्टेंस लेवल पर जब एक फैमिली रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि वो फैमिली हेल्थ पर पैसे नहीं खर्च पाएगी, एजुकेशन पर पैसे नहीं खर्च पाएगी। हो सकता है कि उनके पास पैसा ही ना हो, कल को वो अपने बच्चे को बोले कि यार तुम स्कूल वूल छोड़ो, चलो काम पे लगो, है ना, कुछ ऐसा काम कर लो जिससे एटलीस्ट हम थोड़ा बहुत तो पैसा कमा सकें। तो स्कूल सिस्टम से विड्रॉल होगा, हेल्थ स्टेटस वो अपना ठीक नहीं रख पाएंगे, तो ये सारी जो है दिक्कतें आएंगी। अब एक बच्चों बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात हमको पता चलती है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडिया में कम है। क्यों? इंडिया के अंदर जो बेरोजगारी का रेट है वो बहुत कम देखने को मिलता है। What can be the reason behind it? थोड़ा सा सोचो यार, मैं एकदम से बता दूंगी तो क्या ही फायदा। देखिए बात कुछ ऐसी है बच्चों, इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट जो है ना वो हिडन है, छुपी हुई है। अब शर्लॉक होम्स बन के ऐसे हम इसको ढूंढेंगे नहीं। हिडन अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि लोग काम तो कर रहे हैं but they are not working up to their full potential. अब यार मैंने ये बोल दिया कि सिंपल सी बात है कि कोई एक जो है किसी ने एक ठेला लगा लिया, अर्बन एरिया में एक ठेला किसी ने लगा लिया है छोटा सा, वो क्या दिन के सौ दो सौ रुपए कमा लेता है। किसी ने ऑटो चला लिया, वो दिन का सपोज बहुत कम पैसा, रिक्शा चला रहा है कोई इंसान। People are doing things, people are working, but they are earning very meagre incomes, बहुत कम कम पैसा कमा रहे हैं, और जो उनकी पीढ़ी आ रही है वो भी कम कम पैसा कमा रही है। तो यार अनएम्प्लॉयमेंट तो आपको इतने लार्ज स्केल पे देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि या तो वो अनएम्प्लॉयमेंट बहुत छुपी हुई है, या फिर लोग ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ पे वो बहुत कम पैसा कमा रहे हैं, बहुत मीगर इनकम कमा रहे हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट तो बहुत कम दिखेगी। बट यार सिंपल सी चीज है ना कि we want people who are in highly paid and valued jobs. जब तक लोग हाईली पेड और वैल्यूड जॉब्स में काम नहीं करेंगे, जब तक ज्यादा से ज्यादा पॉपुलेशन हाईली पेड और वैल्यूड जॉब्स में काम नहीं करेगी, तब तक देश भी कैसे आगे बढ़ेगा और तब तक उनकी भी स्थिति कैसे सुधरेगी। अगर लोग जो है बहुत कम पैसा ही कमाते रहे, ऑल्दो दे आर एम्प्लॉयड, अगर बहुत कम पैसे में ही वो कमा रहे हैं तो अब उनको मतलब अपना गुजारा भी करना है, बेयर सबसिस्टेंस लेवल पे रह जाएँगे, ना तो अपने लिए कुछ कर पाएँगे, ना तो अपने परिवार को ढंग से रख पाएँगे। हेल्थ उनकी कंडीशन, अगर बीमार भी पड़ेगा कोई घर में तो उनको चार बार सोचना पड़ेगा कि इसको अस्पताल लेके भी जाए कि नहीं लेकर जाए, खर्चा करने का के लिए पैसा नहीं है, ठीक है। education प्रोवाइड करें कि ना करें उसके लिए भी पैसा नहीं है, हायर education वो प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे। तो इस तरीके से एक वो विशियस साइकिल क्रिएट होती रहेगी। So it's very very important कि लोग जो है ज्यादा से ज्यादा education, ज्यादा से ज्यादा स्किल को गेन करें, अपने आप को गेनफुली एम्प्लॉय करें, हाईली पेड जॉब्स में जाएँ, तभी जो है उनकी भी कंडीशन इंप्रूव हो पाएगी, तभी जो है देश भी और आगे बढ़ पाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को इस चीज का बेहद ख्याल रखना है। तो बच्चों आज की हमारी क्लास जो है वो यहीं पर होती है समाप्त। I hope you all liked the chapter, loved the chapter. और आप लोगों को भी मैम के कहने पर नहीं, आपको वैसे भी बच्चों एक ह्यूमन रिसोर्स बनना है, बहुत अच्छी अच्छी नौकरियों में जाना है, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है, अपने जो लेवल है लाइफ में उसको इम्प्रूव करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। क्योंकि असली खुशी ना इंसान को तभी मिलती है जब वो अपनी quality as a person improve करता जाता है लाइफ में और ज्यादा डेवलप होता जाता है। इंडिविजुअल डेवलपमेंट पे फोकस करो, आसपास के लोगों की भी डेवलपमेंट हो जाएगी, देश की भी डेवलपमेंट उसी के साथ हो जाएगी। आप लोगों के लिए बाकी लेक्चर्स भी आते जाएँगे, बाकी सारे सब्जेक्ट्स और आपको अगला लेक्चर भी यहीं पे मिल जाएगा। बच्चों कोई भी क्वेरी है, डाउट है, कोई कॉम्प्लीमेंट भी देना है तो भी आप कमेंट्स का यूज कर सकते हैं। लाइक कर दीजिएगा सेशन को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। I will see you next time, take care and bye bye.